हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का हमारे अपने YouTube channel shiv coaching classes पर। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class twelfth biology NCERT chapter six में आज का जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड्स वो क्या है, जीनोम अर्थात जीनोमिक्स। ठीक है फ्रेंड्स, क्या देखेंगे आज के इस वीडियो में हम, जीनोम क्या होता है या इसी को हम क्या बोलते हैं, जीनोमिक्स। तो समझिए फ्रेंड्स, जीनोम या जीनोमिक्स क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, जीवधारियों में उपस्थित समस्त जीनों या अनुवांशिक पदार्थों को ही हम क्या कहते हैं फ्रेंड्स, जीनोम कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, क्या कहते हैं अपन, जीनोम कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, क्या कहा हमने कि जीवधारियों में यानी किसी भी जीवधारी में जो जीन्स या अनुवांशिक पदार्थों को ही हम क्या कहते हैं फ्रेंड्स, जीनोम कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा जीनोम शब्द है, ये हमारा जीनोम टर्म है जो, इसका प्रयोग सर्वप्रथम फ्रेंड्स किसने किया था, हैंस विंकलर ने किया था। किसने किया था फ्रेंड्स, इसका सबसे पहले यूज जो है इस वर्ड का किसने किया था, हैंस विंकलर ने किया था, सन 1920 में किया था। ठीक है फ्रेंड्स, कब किया था, 1920 में किया था। देखिए फ्रेंड्स, जीनोम प्राय डीएनए या आरएनए विषाणुओं में आरएनए का बना होता है। देखिए फ्रेंड्स, क्या कहा हमने कि जी, जीनोम जो होता है प्राय डीएनए या आरएनए विषाणुओं में किसका बना होता है, आरएनए का बना होता है। जीनोम के अंतर्गत फ्रेंड्स नाभिकीय जीनों के साथ साथ माइटोकॉन्ड्रियल एवं क्लोरोप्लास्ट डीएनए को भी सम्मिलित किया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, ये चीज आपको याद रखनी है कि जीनोम में किसको किसको शामिल किया गया है, ना केवल नाभिकीय जीनों को सम्मिलित किया गया है बल्कि इसके साथ साथ माइटोकॉन्ड्रियल एवं क्लोरोप्लास्ट के डीएनए को भी सम्मिलित किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, प्रत्येक जीनोम में जीवधारी के शरीर को बनाने तथा उसकी अनेक क्रियाओं के संचालन संबंधी जीन पाए जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हर एक जीनोम में जीवधारी के शरीर को बनाने यानी शरीर जो जीवधारियों को बनता है तो हर एक जीनोम में जीवधारियों के शरीर को बनाने तथा उनके अनेक क्रियाओं के संचालन संबंधी जीन पाए जाते हैं। यानी जीनोम में फ्रेंड्स जीवधारियों के बनाने वाले शरीर तथा उसकी क्रियाओं को संचालन संबंधी जीन भी पाए जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इस प्रकार फ्रेंड्स जीनोम की संरचना तथा कार्यों का अध्ययन करना क्या कहलाता है, जीनोम विश्लेषण कहलाता है। ठीक है फ्रेंड्स, क्या कहा हमने कि इस प्रकार से किसका अध्ययन करना फ्रेंड्स, जीनोम की संरचना तथा उनके कार्यों का अध्ययन करना ही क्या कहलाता है, जीनोम विश्लेषण कहलाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसे सामान्यतः जीनोमिक्स भी कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये जो जीनोम विश्लेषण कहलाता है, इनके जीनोम की संरचना एवं कार्यों का अध्ययन करना, इसे सामान्यतः हम जीनोमिक्स भी कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये तो है डिफिनेशन जीनोम या जीनोमिक्स की। अब फ्रेंड्स चलिए यहाँ पर अपन देखते हैं जीनोमिक्स के कुछ अनुप्रयोग देखते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जो हमारा जीनोम या जीनोमिक्स है इसके कुछ अनुप्रयोग देखते हैं। तो समझिए फ्रेंड्स, सबसे पहला जो अनुप्रयोग है वो क्या है हमारे यहाँ पे कि देखिए फ्रेंड्स, जीनोम के अध्ययन का निम्न कार्यों में उपयोग किया जाता है। यानी इसका जो अनुप्रयोग है फ्रेंड्स, तो जीनोम के अध्ययन का निम्न कार्यों में प्रयोग करते हैं। देखिए पहला जो है यहाँ पे हमारा वो क्या है कि इसके द्वारा मानव अनुवंशिकी को समझने में मदद मिलती है। देखिए जो हमारा जीनोम है इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है फ्रेंड्स कि मानव जेनेटिक्स जो होती है यानी जो ह्यूमन जेनेटिक्स है, तो इसकी स्टडी में हमको क्या मिलती है, सहूलियत मिलती है। इस, इसकी स्टडी में क्या होता है, हमको मदद मिलता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए जो दूसरा पॉइंट है इसे, जो दूसरा दूसरा यहाँ पे उपयोग है इसका वो क्या है इसकी सहायता से फ्रेंड्स अपन वंशागत बीमारियों से बचने में सहायता मिलती है। ठीक है फ्रेंड्स, जो वंशागत या जेनेटिक बीमारियां होती है, या जेनेटिक डिसीज होती है, तो उससे बचने में क्या मिलती है हमको, सहायता मिलती है। किसके परिणाम स्वरूप फ्रेंड्स, जेनोमिक्स के परिणाम स्वरूप। देखिए फ्रेंड्स, इसकी सहायता से हम अनुवांशिक विकृति का उपचार भी किया जा सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके द्वारा क्या होता है फ्रेंड्स कि इसकी सहायता से अनुवांशिक विकृति जो है इसका भी उपचार किया जा सकता है। चौथा पॉइंट है फ्रेंड्स यहाँ पे कि इसके अध्ययन से ट्रांसजेनिक जो जीव होते हैं, तो ट्रांसजेनिक जीवों में क्या होता है, ट्रांसजेनिक जीवों को पैदा करने में भी सहायता मिलती है, अर्थात इसके परिणाम स्वरूप हम ट्रांसजेनिक जीवों को भी पैदा कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जीनोम अर्थात जीनोमिक्स का अध्ययन करके। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए फ्रेंड्स हमारा जो दूसरा टॉपिक है आज का, तो फ्रेंड्स दूसरा टॉपिक है हमारा यहाँ पे मानव जीनोम परियोजना। देखिए फ्रेंड्स, हमने जीनोम या जीनोमिक्स तो समझ लिया। अब देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा मानव जीनोम परियोजना है, इसको हम शॉर्टकट में क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, एच जी पी, यानी फ्रेंड्स ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट। ठीक है फ्रेंड्स, क्या कहा हमने, एच जी पी का पूरा नाम क्या है, ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट, और इसको हिंदी में क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, मानव जीनोम परियोजना। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप समझिए फ्रेंड्स कि मानव जीनोम परियोजना क्या होती है। तो फ्रेंड्स देखिए, देखिए हर मनुष्य में क्या होता है फ्रेंड्स, छियालीस जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, जो छियालीस गुणसूत्र गुणसूत्र टोटल पाए जाते हैं, तो उन छियालीस गुणसूत्रों में क्या होता है, उनके ऊपर तीन तीस तीस हजार से, ठीक है फ्रेंड्स, उनके ऊपर कितने, तीस हजार से अधिक क्रियाशील जीन्स पाए जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, हमने क्या कहा कि मनुष्य के अंदर जो छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं फ्रेंड्स, तो उनके ऊपर तीस हजार से भी अधिक क्रियाशील जीन्स पाए जाते हैं। यह जीनोमिक डीएनए का तीन प्रतिशत भाग होता है। ठीक है फ्रेंड्स, यह जो जीनोमिक जीन होता है फ्रेंड्स, तो इसका तीन प्रतिशत भाग होता है। कौन सा होता है फ्रेंड्स, जो तीस हजार से भी अधिक जीन्स क्रियाशील होते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो यह जीनोमिक डीएनए का तीन प्रतिशत भाग है। देखिए फ्रेंड्स, मानव जीनोम में लगभग तीन लाख जोड़ी न्यूक्लियोटाइड्स पाए जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये चीज आपको याद रखनी है कि जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो मानव जीनोम के अंदर ही होते हैं। तो मानव जीनोम के अंदर कितने फ्रेंड्स, तीन लाख के समथिंग क्या होते हैं, न्यूक्लियोटाइड्स प्रेजेंट होते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है, जो मानव जीनोम का विश्लेषण करने के लिए मानव जीनोम परियोजना प्रारंभ की गई। ठीक है फ्रेंड्स, यानी इस परियोजना का प्रमुख उद्देश्य क्या था कि मानव जीनोम का विश्लेषण करना। ठीक है फ्रेंड्स, तो मानव जीनोम का विश्लेषण करने के लिए इस परियोजना को प्रारंभ किया गया। अब समझिए फ्रेंड्स, इसके आगे क्या है कि यह एक ऐसी परियोजना है जिसमें मानव जीनोम के संगठन, संरचना एवं कार्यों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें इस संगठन के असर, इस परियोजना के अंतर्गत क्या किया जाता है फ्रेंड्स, मानव जीनोम के संगठन, ठीक है फ्रेंड्स, तथा संरचना एवं उसके कार्यों का यानी फंक्शंस का स्टडी करते हैं अपन। ठीक है फ्रेंड्स, यह एक अंतरराष्ट्रीय शोध परियोजना भी है। ठीक है फ्रेंड्स, ये राष्ट्रीय ना होके अंतरराष्ट्रीय स्तर की ये शोध परियोजना है। तथा यह परियोजना की शुरुआत जो है प्रारंभ, यानी फ्रेंड्स इसकी जो शुरुआत है वो कब हुई थी, एक अक्टूबर 1990 में। ठीक है फ्रेंड्स, यानी एक अक्टूबर नाइनटीन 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 नाइनटी में इसकी इसकी शुरुआत हुई, ठीक है फ्रेंड्स, तथा 19 जून 2000 तक पूर्ण हो गई, ठीक है फ्रेंड्स। क्या कहा फ्रेंड्स हमने कि यह जो होती है एक ऐसी परियोजना है, यह एक ऐसी परियोजना है जिसमें मानव जीनोम के संगठन, संरचना एवं कार्यों का अध्ययन करते हैं तथा यह एक अंतरराष्ट्रीय शोध परियोजना भी है। और इस परियोजना की शुरुआत जो है फ्रेंड्स 1 अक्टूबर 1990 को प्रारंभ की गई तथा साथ ही साथ फ्रेंड्स ये कब तैयार हो गई, तो यह 26 जून 2000 तक में पूर्ण हो गई है परियोजना, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम क्या देखेंगे, यहाँ पे हम मानव जीनोम जो परियोजना है, तो मानव जीनोम परियोजना यानी एचजीपी जो हमारा ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट है, तो ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट के जितने भी उद्देश्य हैं यानी ऑब्जेक्ट हैं उसको हम देखेंगे यहाँ पे। तो आइए फ्रेंड्स सीधे देखते हैं यहाँ पे मानव जीनोम परियोजना के उद्देश्य। तो समझिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या है, मानव जीनोम परियोजना के उद्देश्य में क्या है। देखिए जो पहला हमारा उद्देश्य है तो मानव जीनोम परियोजना के माध्यम से विस्तृत जेनेटिक लिंकेज मैप तैयार करना, ठीक है फ्रेंड्स। यानी जो इसका पहला उद्देश्य है वो क्या है कि मानव जीनोम परियोजना के माध्यम से ही विस्तृत जेनेटिक लिंकेज मैप तैयार करना, यानी इसके माध्यम से क्या करते हैं, एक विस्तृत यानी बड़े लेवल में जो जेनेटिक लिंकेज है तो उसका मैप या नक्शा तैयार करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स जो दूसरा पॉइंट है हमारा यहाँ पे वो क्या फ्रेंड्स, दूसरा ऑब्जेक्ट हमारा है कि जीनोमिक डीएनए की क्लोनिंग करके मानव जीनोम का भौतिक मैप तैयार करना, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे क्या है कि जीनोमिक जो डीएनए है तो उसकी क्या करेंगे, क्लोनिंग करके करेंगे तथा क्लोनिंग करके जो मानव जीनोम है तो मानव जीनोम का भौतिक मैप भी तैयार करेंगे यहाँ पे, यानी इसका भौतिक नक्शा भी यहाँ पे तैयार करेंगे। अब समझिए फ्रेंड्स जो मानव जीनोम के न्यूक्लियोटाइड्स का पूर्ण क्रम निर्धारित करना, यहाँ पे तीसरा ऑब्जेक्ट क्या है फ्रेंड्स कि मानव जीनोम के न्यूक्लियोटाइडों का पूर्ण क्रम निर्धारित करना, ठीक है फ्रेंड्स। जो हमारा मानव जीनोम में न्यूक्लियोटाइड होते हैं तो मानव जीनोम के जो न्यूक्लियोटाइड्स हैं तो न्यूक्लियोटाइड्स का पूर्ण रूप से उनका एक क्रम है जो उसको निर्धारित करना। तो ये था फ्रेंड्स मानव जीनोम परियोजना के तीसरे, तीसरा ऑब्जेक्ट यहाँ पे। अब देखिए फ्रेंड्स जो चौथा ऑब्जेक्ट है यहाँ पे मानव जीनोम परियोजना का, तो चौथा ऑब्जेक्ट फ्रेंड्स क्या है यहाँ पे कि डीएनए क्लोनिंग, डीएनए सीक्वेंसिंग जैसी अनुवांशिक तकनीकों को विकसित करना एवं उनको उन्नति करना। क्या कहा फ्रेंड्स हमने कि देखिए फ्रेंड्स इसमें डीएनए क्लोनिंग तथा डीएनए सीक्वेंसिंग तथा अनेक अनुवांशिक तकनीकों को क्या करना, विकसित करना तथा साथ ही साथ फ्रेंड्स उन विकसित तकनीकों को भी उन्नत स्तर पे ले जाना। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मानव जीनोम परियोजना के हमने चार उद्देश्य बताए हैं। देखिए फ्रेंड्स मानव जीनोम परियोजना के जो उद्देश्य हैं तो इसमें बेसिकली फ्रेंड्स दो या तीन उद्देश्य आपसे पूछे जाते हैं और आपसे शॉर्टकट में फ्रेंड्स पूछा जाता है कि एचजीपी को समझाइए। तो फ्रेंड्स आपको एचजीपी को समझाना है, यानी जो हमारा ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट है यानी मानव जीनोम परियोजना है, इसको आपको समझाना है।
तथा फ्रेंड्स इसके साथ साथ मानव जीनोम परियोजना के उद्देश्यों का भी वर्णन करना है। देखिए फ्रेंड्स ये दो या तीन नंबर दोनों में आ सकता है। यदि दो नंबर का क्वेश्चन में आता है फ्रेंड्स तो केवल डेफिनेशन आपसे पूछेगा कि मानव जीनोम परियोजना क्या है, समझाइए। तथा साथ ही साथ फ्रेंड्स यदि तीन या चार नंबर के क्वेश्चन में आता है तो क्या पूछेगा कि मानव जीनोम परियोजना के प्रमुख ऑब्जेक्टों को समझाइए। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस प्रकार से फ्रेंड्स आज के वीडियो में हमने आपको जीनोम या जेनोमिक्स को समझा दिया तथा जीनोम एवं जेनोमिक्स के साथ ही साथ फ्रेंड्स हमने आपको मानव जीनोम परियोजना को समझा दिया तथा जीनोम या जेनोमिक्स के हमने आपको उपयोगिता भी बता दी और इसके साथ ही फ्रेंड्स हमने मानव जीनोम परियोजना के ऑब्जेक्ट भी आपको बता दिया। तो फ्रेंड्स इन दोनों क्वेश्चन को आप तैयार कीजिए, कोई ना कोई क्वेश्चन पेपर में दो या तीन नंबर का पूछ सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप कि ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।